Hello guys, welcome to Chemistry Catalyst one shot one question series के इस लेक्चर में हम लोग देखने वाले हैं NEET 2017 का क्वेश्चन जो कि बिलोंग करता है classification of element and its periodicity chapter से। तो चलिए देखते हैं हमारा क्वेश्चन क्या है। तो the element Z equal to 114 has been discovered recently. अब देखिए 114 एटॉमिक नंबर का एलिमेंट जो है 2017 के आसपास ही जो है डिस्कवर्ड हुआ था। तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन दिया गया है, it will belongs to which of the following family group and electronic configuration. ये किस group से बिलोंग करता है, यानी किस family से बिलोंग करता है और उसका electronic configuration क्या होगा। चार ऑप्शंस आपके पास दिए हुए हैं। जनरली इस तरह के क्वेश्चंस में स्टूडेंट क्या करते हैं, electronic configuration ड्रॉ करना स्टार्ट कर देते हैं एटॉमिक नंबर देख करके, जो कि क्या है लंबा प्रोसेस है, इसमें आपको क्या होगा ज्यादा टाइम लगेगा। एग्जाम के में हमें टाइम बचाना भी जो है बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो ऐसे सिचुएशन में इस तरह के क्वेश्चन को कैसे करेंगे, तो हम पीरियोडिक टेबल के बाउंड्रीज को ड्रॉ करेंगे। ये है हमारा प्यारा दुलारा सा पीरियोडिक टेबल। अब इसमें आप जानते हो यहाँ क्या होता है, हीलियम होता है, यहाँ क्या होता है हाइड्रोजन, यहाँ जिंक, यहाँ सी एन 112 और then after यहाँ ओजी 180। अब आप सोचो कि जो ये 114 है ये किसके आसपास है, तो सी एन के आसपास है। इसके बाद क्या होगा 113 और then after 114। और आपको ये याद ना हो ना तो ओजी से भी आप रिवर्स आ सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। अब देखो सी एन क्या है, डी ब्लॉक एलिमेंट्स का लास्ट एलिमेंट है। तो इसके बाद क्या बोरॉन family और then after क्या कार्बन family, यानी कार्बन family ये राइट आंसर होगा। तो इसी तरह से आप जो है डिफरेंट क्वेश्चन को अप्रोच कर सकते हो। मान लीजिए कि यहाँ 110 दे दिया गया होता तो हम लोग क्या करते, इससे रिवर्स आते 112, फिर क्या 111 एंड क्या 110। इससे हम लोग group पीरियड आसानी से पता कर सकते हैं। तो इसी तरह नीट और जेई के हर एक क्वेश्चन का बेस्ट अप्रोच जानने के लिए, यानी कैसे उस क्वेश्चन को हम लोग कम समय में सही कॉन्सेप्ट के साथ बना सकते हैं, सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल Chemistry Catalyst. मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.